हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम शुमाइल है, आप लोग देख रहे हैं वाई टेक न्यूज़। स्टार्ट करता हूँ आज की वीडियो। आज मैं आपको बताऊंगा कुछ हिडन एंड यूनिक फीचर हमारे Redmi Note 11 में। अब बात करूं इस फ़ोन की तो यहाँ पर वो काफ़ी ज़्यादा फीचर मिलते हैं और ये पहला ऐसा फ़ोन है पाकिस्तान में जो कि out of the box Miui 13 के साथ आया है। लेट्स सी, देखते हैं कि यहाँ पर हमें क्या क्या ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहले हम चले आते हैं सेटिंग्स में। अब भाई Redmi, आ, यहाँ पर आपको सबसे पहले जो ऑप्शन मिलता है वो मिलता है यहाँ पर always on display and lock screen का। यहाँ पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हमें ऑप्शन मिल जाते हैं। सबसे पहले हम ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे जाते हैं तो यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा कस्टमाइजेशन का ऑप्शन है इस बार। मतलब यहाँ पर सबसे पहले तो सिग्नेचर का ऑप्शन है, आप सिग्नेचर लगा सकते हैं। इसके अलावा एनालॉग, अ, क्लॉक लगाने का ऑप्शन है। इसके अलावा यहाँ पर आप डिजिटल क्लॉक भी लगा सकते हैं, कुछ डिज़ाइन भी लगा सकते हैं चाहे तो, और बैकग्राउंड पे भी कुछ सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने ये सेलेक्ट कर दिया, ठीक है, और मैंने ये अप्लाई कर दिया, फ़र्ज़ करें। अब मैंने यहाँ पर जो है बंद किया, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हमारा ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है वो कितना अच्छा आ रहा है। तो यहाँ पर आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे जो है ना कोई भी यहाँ पर जो भी आपको पसंद है वो लगा सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपके पास पिक्चर का ऑप्शन भी है, आप कोई भी अपनी पिक्चर भी सेलेक्ट कर सकते हैं और वो भी आप लगा सकते हैं ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे। इसके अलावा अगर आप चाह रहे हैं कि भाई आपके पास जो है ना, जब भी आपके नोटिफिकेशन आए तो आपकी जो स्क्रीन है वो हल्की सी लाइट अप हो, तो उसके भी यहाँ पर नोटिफिकेशन इफेक्ट का ऑप्शन है। इसी के नीचे ना एक नोटिफिकेशन इफेक्ट का ऑप्शन है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के नीचे, तो इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास है ना, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन आ जाते हैं। देख सकते हैं कि अगर नोटिफिकेशन जैसी आएगी तो आपकी जो लाइटनिंग है स्क्रीन जो है वो साइडों से ब्लू कलर की लाइट होगी। इसके अलावा साइडों से रेड कलर की लाइट है। इसके अलावा कुछ ऐसा इफेक्ट है। और इसके अलावा जस्ट लाइट अप का भी ऑप्शन है, मतलब चाह रहे हैं जस्ट लाइट अप हो, कोई इफेक्ट ना हो तो जस्ट लाइट अप हो जाएगी। आप चाह रहे हैं कुछ ना हो तो नॉन पे भी कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपका वॉलपेपर का भी ऑप्शन है कि आप वॉलपेपर जो ऑटोमेटिकली चेंज होते हैं उसका जो है आप गैलरीज़ के फ़ोटो भी लगा सकते हैं। इसमें आप चाहें तो गैलरी के फ़ोटो भी लगा सकते हैं। इसके अलावा परमिशन रिक्वायर्ड होती है, ज़ाहिर सी बात आप गैलरी की जो है परमिशन देनी पड़ेगी। इसके अलावा जो है यहाँ पर आपके पास है ना, आ, कैमरा लॉन्च का ऑप्शन भी है, मतलब वॉल्यूम का बटन जो है अगर आप वॉल्यूम डाउन का बटन जो है दो बार आप प्रेस करेंगे तो आपका जो कैमरा है वो लॉन्च हो जाएगा। अगर आप ये करना चाहें तो वो कर सकते हैं। इसके अलावा बात करूँ अगर और ऑप्शन की तो आती है डिस्प्ले में। अब डिस्प्ले में भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन है। सबसे पहले तो यहाँ पर आपको सबसे जो पहला ऑप्शन मिलता है वो डार्क थीम का, आप डार्क मोड कर सकते हैं। इसके अलावा लाइट मोड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ही डार्क मोड करूँगा तो डार्क मोड पर आ जाएगा, देन लाइट मोड पे, लाइट मोड पे। इसके अलावा यहाँ पर आपको शेड्यूल भी रख सकते हैं, आप चाहें तो डार्क मोड का शेड्यूल होता है ना, कुछ लोग भाई रात के टाइम जो है डार्क मोड यूज़ करते हैं। इसके अलावा सुबह जब जाते हैं तो वो उनका फ़ोन जो है खुद ब खुद नाइट मोड पर आ जाए, आ, तो ये ऑप्शन जो है आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा ब्राइटनेस लेवल का ऑप्शन है, आप ब्राइटनेस लेवल सेलेक्ट कर सकते हैं। सनलाइट मोड भी यहाँ पर दिया हुआ, मतलब आपको सनलाइट मोड में जो आपकी ब्राइटनेस है वो बिल्कुल पीक पे आ जाएगी। जैसे ही आप सूरज में जाएंगे तो आपका जो आ, स्क्रीन है वो एक्स्ट्रा ब्राइट हो जाती है। इसके अलावा यहाँ पर आपको बहुत ही कमाल डिस्प्ले मिलता है, तो इस, आ, इस जो ऑप्शन है इसकी ज़्यादा नीड नहीं है, लेकिन फिर भी जो लोग ज़्यादातर ज़्यादा ब्राइट डिस्प्ले जाते हैं सूरज में तो वो कर सकते हैं। कलर स्क्रीन का ऑप्शन है भाई, आपको तीन तरह की कलर स्क्रीन मिल जाती है, जैसे कि सैचुरेटेड है, विविड है और स्टैंडर्ड है। बाय डिफ़ॉल्ट आपको विविड मिलती है, आप चाहे तो स्टैंडर्ड कर सकते हैं, चाहे तो सैचुरेटेड कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट विविड है तो विविड ही मुझे ज़्यादा पसंद आ रही है फ़िलहाल। और इसके अलावा कुछ आप जो है ना यहाँ पर अपनी तरफ से भी कुछ है ना आ, कर सकते हैं कि आपको जैसी कलर पसंद आ रहा है उसको आप चेंज भी कर सकते हैं। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है। खैर, अब यहाँ पर आपके पास और बात करूँ ऑप्शन की तो रीडिंग मोड का ऑप्शन है। जैसे कि कोई बुक वगैरह पढ़ लें, रीडिंग मोड ऑन कर लिया तो आपकी जो स्क्रीन है वो कुछ ऐसी होती है जो आंखों में लाइट नहीं लगती, और इसका भी आप शेड्यूल बना सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपके पास और ऑप्शन की बात करूँ, सेकंड हम दोबारा डिस्प्ले पे चले जाते हैं क्योंकि एक ऑप्शन जो है काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था, वो है टैक्स साइज़। अब टैक्स साइज़ भी यहाँ पर आप स्मॉल है, यहाँ पर लार्ज है, फिर एक्स्ट्रा लार्ज है, फिर एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा लार्ज है, मतलब काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर है ना ऑप्शन है। इसके अलावा स्मॉल में भी आपके पास एक एक्स्ट्रा स्मॉल है, एक एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा स्मॉल है। तो जितना आपको जो है ना ज़रूरत हो आप उतना जो टैक्स है वो इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कर सकते हैं उसके साइज़ को। खैर, अब बात करें अगर और ऑप्शन की तो वो आता है नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल पैनल में। अब यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन है आपके पास, टू बी ऑनेस्ट बहुत ही कमाल है। एक तो यहाँ पर आपके पास जो है ना यहाँ पर आता है कंट्रोल स्टाइल का। आप चाहे तो ओल्ड वर्जन रख सकते हैं। आपको याद है कि पहले जो है हमें डायरेक्ट नीचे ही नोटिफिकेशन मिल जाती थी और ऊपर जो है नोटिफिकेशन पैनल मिल जाता था। ये है ओल्ड वर्जन। अगर आप चाहें भाई न्यू वर्जन तो न्यू वर्जन में सेलेक्ट कर लें। तो इस तरफ आप करेंगे तो आपके पास जो है नोटिफिकेशन आएगी और इस तरफ करेंगे तो आपके पास जो है नोटिफिकेशन पैनल आएगी। इसके अलावा आपको डायरेक्ट जो है नोटिफिकेशन में जाना है तो आप इसको स्वैप करेंगे इस तरफ तो नोटिफिकेशन आ जाएगी और इस तरफ स्वैप करेंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन पैनल आ जाएगा। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ऐसे ऑप्शन है जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपके पास है ना नोटिफिकेशन शेड का ऑप्शन है, ठीक है। आप नोटिफिकेशन शेड चाहे तो Miui रख सकते हैं, चाहे तो एंड्रॉयड रख सकते हैं। अब आपको अगर Miui पसंद है Miui रख लें, अगर आपको एंड्रॉयड पसंद है आप एंड्रॉयड रख लें। मैं अब जो Xiaomi उसने काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन दे दिए। इसके अलावा वही जो नोटिफिकेशन का हम पहले देख चुके हैं पहले कि भाई यहाँ पर जो लाइटनिंग अप हो जाए वही ऑप्शन दोबारा आ गया। इसके अलावा बात करूँ और ऑप्शन की तो होम स्क्रीन में जाके आपको और ऑप्शन मिल जाता है और काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन मिल जाते हैं। सबसे पहले तो अगर आपने कोई भी लॉन्चर सेलेक्ट किया हुआ है तो यहाँ पर डिफ़ॉल्ट वॉचर में जाके, डिफ़ॉल्ट लॉन्चर में जाके आप कोई भी लॉन्चर सेलेक्ट कर सकते हैं। कोई भी अगर आपने डाउनलोड किया ना तो वो यहाँ पर आ जाएगा, वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा होम जो है होम स्क्रीन ऑप्शन है, आप चाहें तो क्लासिक रख सकते हैं, चाहे तो आप ड्रॉ ऐप ड्रॉर रख सकते हैं। ज़्यादातर ऐप ड्रॉर ज़्यादा बेहतर होते हैं वैसे, लेकिन आप चाहें तो ऐप ड्रॉर हटा भी सकते हैं। इसके अलावा सिस्टम नेविगेशन का ऑप्शन है, आप चाहें तो गैस्चर रख सकते हैं, चाहे तो थ्री बटन रख सकते हैं। थ्री बटन में ज़्यादा अच्छा होता है, गैस्चर रख सकते हैं तो ये आपको जो है ना, आपको जो है ना वो गैस्चर पे आप देख सकते हैं कि नीचे जो है ना बटन गायब हो गए। इसके अलावा यहाँ पर आपके पास जो है ना और भी ऑप्शन आ जाते हैं नीचे की तरफ, जैसे कि मिरर बटन कर दो और मिरर बटन हटा दो तो जो है ये जो बैक है वो इस तरफ आ गया, आप देख सकते हैं। अब मिरर बटन लगा दिया तो बैक जो है उस तरफ आ गया। इसके अलावा यहाँ पर आपके पास और ऑप्शन भी आ जाते हैं, जैसे कि आइकन साइज़ का ऑप्शन है। आप आइकन को जो है बड़े कर सकते हैं, आइकन को जो है दरमियाने कर सकते हैं, चाहे तो सबसे छोटे भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर कस्टमाइजेशन के काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन आपको मिल जाते हैं।
इसके अलावा आइकन की एनिमेशन भी आप ऑफ़ कर सकते हैं और यहाँ पर होम स्क्रीन लेआउट के सिर्फ दो ऑप्शन मिलते हैं सैडली, लेकिन हैं four by four by six का है और फाइव बाई सिक्स का है। तो यहाँ पर आपको होम स्क्रीन लेआउट का ऑप्शन भी मिल जाता है कि भाई लेआउट कैसा चाहिए। मैंने फाइव पॉइंट सिक्स जगह वैसे ज़्यादा ऑप्शन होने चाहिए थे यहाँ पर, हो सकता है भाई अगले अपडेट में आ जाए। इसके अलावा अरेंज आइटम, बट अगर आपको बैक हैंड जैसे कि ये जो है ना ये अभी ऐसे आ रहे हैं, ठीक है, आप चाह रहे हो ऐसे ना आए आपके जो है ना ये आ, इस तरह से कुछ आए तो आप जो है इस तरह से कर सकते हैं, मतलब ये वर्टिकली आए हॉरिजॉन्टली नहीं आए, ठीक है, तो आप इस तरह कर सकते हैं। तो फिलहाल आपको जैसा पसंद हो आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर छोटी छोटी चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा शो मेमोरी स्टेटस, अगर आप इसको ऑफ कर देते हैं तो यहाँ पर ना रैम मेमोरी नहीं आएगी। अगर आप इसको ऑन कर देते हैं तो यहाँ पर आपको रैम मेमोरी स्टेटस यहाँ पर ऊपर शो हो रहा है, देख सकते हैं कि two point one G B खाली है। लेकिन अगर आप इसको ऑफ कर देते हैं तो यहाँ पर ऊपर कुछ भी शो नहीं हो रहा। तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है कि भाई आप जो अपनी रैम मेमोरी है वो चेक कर पाओ कि भाई रैम मेमोरी अब कितनी है। और शो सजेशन सजेशन तो आप बंद करते हैं, ज़ाहिर सी बात है वो एड्स वाला कुछ सीन हो जाता है तो वो आप जो है बंद करते हैं। इसके अलावा बात करूँ अगर और ऑप्शन की तो यहाँ पर हम नीचे जाएंगे तो आपके पास एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन आता है। अब एडिशनल सेटिंग में भी काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन मिलते हैं आपको। सबसे पहले बात करूँ पहले ऑप्शन की तो है गेस्चर शॉर्टकट। अब यहाँ पर आपके पास जो है अगर आप पावर बटन को 0.5 सेकंड तक प्रेस करके रखेंगे तो आपका जो गूगल असिस्टेंट है वो ऑन हो जाएगा। इसको चाहे तो आप ऑन कर सकते हैं। इसके अलावा थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट, अब जब भी थ्री फिंगर लगाएंगे तो आपकी स्क्रीनशॉट जो ले लिया जाएगा। ये काफ़ी ज़्यादा मेरा मेरा पसंदीदा ये ऑप्शन है। इसके अलावा यहाँ पर आपके पास लॉन्च कैमरे का ऑप्शन है, ठीक है। आप चाहें तो डबल बटन जो है पावर बटन प्रेस करके कैमरा लॉन्च कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो वॉल्यूम डाउन का जो है आ, आ, जो है ना डबल बटन प्रेस करके आपकी जो स्क्रीन है उसको लॉक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपके पास टर्न ऑन टॉर्च का ऑप्शन है। अगर आप चाहें तो पावर बटन को डबल पावर बटन प्रेस करके आपकी जो टॉर्च है उसको ऑन कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपके पास एक और ऑप्शन आता है जो कि है disable double tap fingerprint sensor. मतलब अगर चाहें तो भाई डबल टैप फिंगरप्रिंट सेंसर से आप जो चाहे कर सकते हैं। मतलब जैसे कि अभी जो है स्क्रीनशॉट पे लगाया मैंने, जस्ट फ़र्ज़ करें मैंने यहाँ पर जो फिंगरप्रिंट सेंसर है इसको डबल टैप किया, ठीक है, तो इसने स्क्रीनशॉट ले लिया जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। सिर्फ जस्ट टैप करना है, प्रेस नहीं करना जस्ट। इसके अलावा यहाँ पर आप चाहें तो टर्न ऑन टच है, इसके अलावा टॉर्च है, इसके अलावा कंट्रोल सेंटर है, इसके अलावा नोटिफिकेशन सेट है। आप जो चाहें यहाँ पर रख सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा ऑप्शन लगा मुझे। अब बात करूँ और ऑप्शन और और ऑप्शन की, तो यहाँ पर आपके पास 100 मोड आ जाता है। मतलब ये है कि आप जो है ना जस्ट आपको जो है ना मैं इसको ऑन कर देता हूँ, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर स्वाइप करेंगे तो आपका जो 100 मोड है आ जाएगा। मतलब इतना आसान कर दिया 100 मोड को। और यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो ये दोबारा चले जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर जो है आप अब इसको बैक बंद कर देते हैं। इसके अलावा बात करूँ और ऑप्शन की तो यहाँ पर स्पीकर क्लियर। आपने देखा ज़्यादातर अगर आपका फ़ोन जो है पानी वगैरह में गिर जाए या स्पीकर में कोई भी डस्टी डस्ट वगैरह चले जाए या फिर कोई भी ऐसा तो स्पीकर क्लियर करने के लिए जो है ना आप इसको जो है ना ऑन करते हो तो इस पर जो है यहाँ पर जो स्पीकर है वो क्लियर कर देता है ये। इसके अलावा ये स्पीकर क्लियर करेगा, ठीक है। अब स्पीकर इसने थर्टी सेकंड तक की क्लियर करता है, ठीक है। थर्टी सेकंड ये खुद ब खुद ऑफ हो जाता है। इसके अलावा यहाँ पर आपका मेमोरी एक्सटेंशन का ऑप्शन है, मतलब रैम एक्सटेंशन, मतलब दूसरी कंपनीज काफ़ी ज़्यादा ये चीज़ फोकस करी है, भाई हमने रैम एक्सटेंशन करी है। Xiaomi ने इतना एडवर्टाइज नहीं किया, लेकिन यहाँ पर आपको टू जी बी की रैम मिल जाती है। अगर आप मैं दिखा दूँ आपको, देख सकते हैं कि टू जी बी की रैम यहाँ पर आपको मिल जाती है। इसको चाहे तो ऑफ़ कर सकते हैं, चाहे तो ऑन कर सकते हैं आप, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं कि ये डिवाइस जो है रिबूट होगी अगर ये ऑफ होगा तो। फिलहाल लेटर कर देते हैं, ठीक है। इसको भी ऑन ऑफ नहीं करते, ठीक है, ऑन कर देते हैं इसको। तो ये ऑन होने के लिए भी रिबूट मांग रही है, खैर अभी हम रिबूट नहीं करते डिवाइस को। खैर बात करूँ अगर और ऑप्शन की, तो यहाँ पर आपके पास स्पेशल फंक्शन के ऑप्शन आ जाते हैं। अब यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है गेम टर्बो का। अब गेम टर्बो में आपको जो है सेटिंग्स में जाके जो है ना यहाँ पर जो है ना काफ़ी ज़्यादा ऐसे ऑप्शन मिल जाते हैं जो कि जैसे परफॉर्मेंस मोड है, आप ज़्यादा परफॉर्मेंस मोड रख सकते हैं, वाईफाई ऑप्टिमाइजेशन है और जो ऑप्टिमाइज टच कंट्रोल है। इसके अलावा इसके अलावा जो है ना आप यहाँ पर एडिशनल सेटिंग में जाके आप जो है ना इनकी आ, अलग से सेटिंग भी कर सकते हैं, हर गेम की अलग से सेटिंग होगी। इसके अलावा रिस्ट्रिक्ट बटन एंड गेस्चर, मतलब गेस्चर वगैरह बटन वगैरह को जो है रिस्ट्रिक्ट करें, जितने भी हमने गेस्चर अभी किए हैं ना वो सारे गेम के अंदर जाके रिस्ट्रिक्ट हो जाएंगे। कोई भी जो आपका गेस्चर है वो गेम के अंदर काम नहीं होता, गेम आपका जो है ना वो इशू ना आए गेम में। तो दोस्तों ये फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन है। फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अब यहाँ पर जो है आप आ, जैसे कि अगर आप यहाँ पर रिसेंट नोटिफिकेशन में जाते हैं ना तो यहाँ पर ऊपर फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करते हैं तो किसी भी ऐप को जो है ना आप यहाँ पर जो है ना यूज़ कर सकते हैं इस तरह से। जैसे कि अब इसको जो है ना यहाँ से पकड़ के हिला सकते हैं, उसको यूज़ भी कर सकते हैं और साथ में आपका जो है स्क्रीन भी चलेगी और वो ऐप भी चलेगी। तो इस तरह से जो है ना आप यहाँ पर जो है ना इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको इसको जो है ख़त्म करना है तो आप इसको जस्ट स्वैप करके, ये तो छोटी हो गई, ठीक है, आपको आपको बिल्कुल बंद करना है इसको, जस्ट आपने स्वैप कर दिया तो ये बंद हो जाती है, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पर आपको लाइट मोड का ऑप्शन मिलता है। अगर आप चाहें तो लाइट मोड ऑन करेंगे तो, तो हर चीज़ जो है ना बड़ी बड़ी हो जाती है, मतलब सारे एप्लीकेशन बड़ी हो जाती है। जैसे कि मैं आपको ऑन करके दिखाई दे दूँ, चलो ये टर्न ऑन लाइट मोड कर दिया मैंने, ठीक है। अब हर चीज़ जो है ना आप देख सकते हैं कि सारे आइकन्स जो हैं वो थ्री बाई थ्री पे हो गए, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पर जो हमारा ऐप ड्रॉअर है वो भी गायब हो चुका है, ठीक है। सेटिंग्स में जाएंगे तो सेटिंग्स भी काफ़ी ज़्यादा जो है ना बड़ी बड़ी हो गई, देख सकते हैं आप। तो ये भी लाइट मोड, जैसे कि अगर आप घर में कोई बुजुर्ग वगैरह उसको फ़ोन दे रहे हैं तो लाइट मोड ऑन करें ताकि उनको जो है ना आराम से नज़र आ जाए। तो ये फंक्शन जो है वो काफ़ी ज़्यादा यूनिक और अच्छा है। अब हम लाइट मोड को ऑफ़ कर देते हैं, ठीक है।
अब लाइट मोड ऑफ हो चुका है और हम बैक टू नॉर्मल आ चुके हैं, ठीक है। तो भाई ये थे कंप्लीट कुछ हमारे फंक्शंस, स्पेशल फंक्शन हमारे Redmi Note 11 की। कैसी लगी आज की वीडियो? आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.